हेलो everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है Teaching Pariksha के आज के इस वीडियो में। फ्रेंड्स, आप लोग जानते हो कि आप लोगों की bihar shikshak bharti में एक से पाँचवीं तक की कक्षा का RESULT जारी हो चुका है। इसमें आप लोगों में से काफ़ी सारे लोगों का सवाल ये आ रहा है कि क्या बीएड का RESULT भी जारी हुआ है? तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि अभी कंफर्म हो चुका है कि बीएड का RESULT जारी नहीं किया गया है, केवल बीटीसी, डीएड या डीएलएड वाले जो बच्चे थे उन्हीं का RESULT जारी हुआ है, बीएड का RESULT जारी नहीं हुआ है। तो अब बीएड वाले क्या करें? तो फ्रेंड्स मैं समझ सकता हूँ कि काफ़ी ज़्यादा दुख हो रहा होगा, इतनी मेहनत की, इतना अच्छे से पेपर दिया, पेपर में भी अच्छे नंबर आए, लेकिन RESULT नहीं आया। तो फ्रेंड्स आप लोगों के पास में आप एक चीज़ ध्यान रखिए कि एक मौका है छठवीं से आठवीं तक, आठ नौवीं दसवीं का, और अगर आप एलिजिबल हो तो ग्यारहवीं बारहवीं तक के भी आपके एग्जाम देने का। मैं समझ सकता हूँ कि ये बोलना बहुत आसान है कि आगे बढ़िए, आगे का अब आगे में जो पॉसिबिलिटीज़ है उसको देखिए, लेकिन फ्रेंड्स अब उसके अलावा रास्ता क्या है आप बताइए खुद कमेंट करके मुझे कि अभी क्या है। अभी तो एक मौका है, उसको करना है अभी हम लोगों ने। हो सकता है कि इसमें आप सफलता हासिल करके बड़े वाले जगह पे जा सको, ठीक है, सिक्स टू एट के टीचर आप लोग बन सको। तो सिक्स टू एट के तरफ में आप लोगों ने अभी ध्यान देना है अच्छे से। Teaching Pariksha के ऊपर में मैं भी आप लोगों को रोज फ्रेंड्स एक बजे आप लोगों को पढ़ाता हूँ, यूट्यूब के ऊपर में हमारी क्लासेस होती है, उसको आप लोग अच्छे से देखिए, आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप लोग Teaching Pariksha के साथ में और अच्छे से पढ़ाई करना चाहते हो, पेड कोर्स में जुड़ना चाहते हो, तो नीचे में आप लोगों के नंबर चल रहे हैं seven six one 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 zero one one zero one, nine seven triple nine six nine seven triple eight triple four, इस नंबर पर कॉल करके आप लोग जानकारी हासिल कर सकते हो, व्हाट्सएप कर सकते हो। आप लोगों को जो है फ्रेंड्स अब आगे की तरफ देखना है, आगे हम क्या कर सकते हैं उसके तरफ में देखना है, ठीक है। बाकी फ्रेंड Teaching Pariksha आप लोगों के साथ में है, अच्छे से पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। ये जो मौका है ना, इस मौके को अंतिम मौका समझ के पूरी तरह से पूरी जान अपनी झोंक देनी है, छठवीं से आठवीं में या नौवीं दसवीं में, जिसमें भी आप एलिजिबल हो उसके अंदर में, ठीक है। इसके अलावा फ्रेंड्स जो लोगों का नहीं हो पाया पहली से पांचवी में, डीएलएड वाले बच्चे हैं और वो भी सिक्स टू एट में करना चाहते हैं, वो भी कर सकते हैं, उनके पास में भी मौका है कि वो सिक्स टू एट में दे सकते हैं अगर उनका सीटेट पेपर टू क्लियर है तो। ओके, चलिए, तो ये आप लोगों के लिए जानकारी थी फ्रेंड्स, आप लोग बस अच्छे से करते रहिए, मैं आपके साथ में हूँ, पूरा Teaching Pariksha परिवार आप लोगों के साथ में है, मिलकर मेहनत करेंगे फ्रेंड्स और दिन रात एक कर देंगे ये आने वाली वैकेंसी के अंदर में सफलता हासिल करने में, ठीक है। चलिए, तो जैसे अभी Teaching Pariksha का जो डंका बचा बजा है, यहाँ पर मैं Teaching Pariksha के इतने सारे स्टूडेंट्स का RESULT आया है, पॉजिटिव RESULT आया है, वैसे ही फ्रेंड्स आगे में भी आप लोग देखोगे इससे ज्यादा बेहतर RESULT जो है हम लोग प्रोड्यूस करने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद, thank you very much.